Hello everyone, welcome back to my channel. तो आपने अभी तक साउथ की बहुत सारी डिशेस खाई होंगी, लेकिन अगर अभी तक ये rasam vada नहीं ट्राई किया ना तो आपने बहुत टेस्टी डिश अभी तक मिस कर दिया। बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है, हल्का खट्टा और बहुत मतलब हल्का सा मीठा, बहुत चटपटा सा है, गर्मा गर्म मज़ा आ जाता है। बारिश के मौसम में और ज़्यादातर के सर्दियों के सीज़न में इसे बहुत खाया जाता है। साउथ में तो अक्सर ये चावल के साथ या बड़े के साथ सर्व करते हैं। तो चलिए मैं आपको पहले rasam बनाने का तरीका बता देती हूँ। तो इसको बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई में थोड़ा सा कुकिंग ऑयल लिया है और गर्म होने के बाद यहाँ थोड़ा सा उड़द की दाल ऐड करेंगे और कद्दूकस किया हुआ आठ से दस कली लहसुन ऐड कर देंगे। इनको हल्का सा पका लेना है, इतना कि दाल जो है वो हल्का सा कलर चेंज कर दे और लहसुन का भी। यही तीन से चार बारीक कट किए हुए टमाटर ऐड करना है। मैंने तीन बड़े साइज़ के टमाटर कट करके ऐड किए हैं और यही हल्का सा नमक ऐड कर देना है, जिससे टमाटर जो है वो जल्दी गल जाए। टमाटर को अच्छे से पका लेना, इस तरीके से मैश करते जाना है और इस तरीके से ये देखिए जैसे ही टमाटर गल जाते हैं ना, तो यहाँ हम कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। यहाँ मैंने काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है, तीखी लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है, इमली का पानी ऐड किया है, लगभग एक कप ऐड कर देना है और यही दाल ऐड करना है। तो मैंने लगभग पचास ग्राम तक दाल बना के और उसको इसमें ऐड किया है। पानी ऐड कर देंगे, ढेर सारा पानी ऐड करना है, इसको बिल्कुल पतला रखना है, जो rasam है ना बिल्कुल पतला होता है। और यही नमक स्वाद अनुसार ऐड करना है, पकने देना है। अभी हम इसमें कुछ चीज़ें और ऐड करेंगे। तो यहाँ थोड़ा सा मैंने गुड़ ऐड किया है और कच्चा नारियल कद्दूकस करके ऐड करना है। नारियल का बुरादा भी ऐड कर सकते हैं या आप स्किप भी कर सकते हैं। बस इसको अच्छे से पकने देना है, अच्छी सी उबाल आने देना है। और जब पक के रेडी हो जाता है ना तो इसमें एक तड़का लगाते हैं। यहाँ मैंने तड़का पैन में तेल गर्म किया है, एक मीडियम साइज़ का चम्मच यहाँ हींग ऐड करेंगे, राई ऐड करेंगे, थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे, मेथी के दाने थोड़ा सा ऐड करेंगे, लाल मिर्च और करी पत्ता ऐड करना है। इनको हल्का सा पका के ऊपर से तड़का लगाना है और ये rasam बन के रेडी हो गया है। ये बहुत अच्छा लगता है, गर्मा गर्म सूप की तरह भी बहुत टेस्टी लगता है। और बारीक कटी हुई हरी धनिया ऐड करके इसको सर्व करना है। अब यहाँ बनाते चलिए इसके बड़े बना लेते हैं। तो आज हम rasam के साथ बड़े सर्व करेंगे, वैसे चावल भी आप सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने उड़द की दाल को तीन से चार घंटे पानी में भिगो के रखा था, अच्छे से फूल गई है, बिना छिलके वाली दाल है। आप छिलके वाली भी ले सकते हैं, लेकिन उसका छिलका अलग कर दीजिएगा। अब एक जार में ऐड करते हैं, जितनी एक बार में दाल आ जाएगी उतनी दाल ऐड करना, थोड़ा सा पानी ऐड करना है, क्योंकि जो दाल है ना वो थोड़ा हार्ड होती है। मिक्सी में पीसेंगे तो थोड़ा सा पीसने में दिक्कत आती है, लेकिन पानी ऐड करेंगे तो इस तरीके से बिल्कुल फाइन सा पेस्ट बन जाता है। और ये जो पेस्ट है ना बहुत स्मूथ हो जाता है, मतलब बहुत लाइट हो जाता है, ज़्यादा फेंटना भी नहीं पड़ता है।
तो इस तरीके से ये देखिए मैंने पूरा पेस्ट इसका बना के रेडी कर लिया है। इसी से मैंने दही बड़े भी बनाए थे, इसका वीडियो मैंने पहले आपके साथ शेयर कर दिया है। आप चाहो तो मेरे वीडियो में या चैनल में जाके देख सकते हैं, या मैंने इसका लिंक ना डिस्क्रिप्शन में भी दिया है, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। इस तरीके से दाल को सिर्फ आधा मिनट के लिए फेंटना है। और अब चेक कर लीजिए एक कटोरी में पानी डाल के, ये देखिए दाल जो है बहुत ज़्यादा लाइट हो गई है। तो यहाँ कुछ चीज़ें और ऐड करेंगे। तो यहाँ मैं एक छोटा चम्मच हींग ऐड कर रही हूँ, बारीक कटी हुई हरी धनिया, और यहीं बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे, नमक स्वाद अनुसार ऐड कर देंगे और इसी में ऐड करेंगे ये थोड़ा सा अदरक को कद्दूकस करके। अब ये इसको मिक्स कर लेते हैं। अगर दाल आपको गीली लग रही है ना, और इसमें मतलब बड़ों में क्रंचपन करने के लिए, क्रंची करने के लिए मैं यहाँ थोड़ा सा चावल का आटा ऐड कर रही हूँ। इससे तो एक तो ये जो दाल जो हल्की गीली हो जाती है मिक्सी में पीसने से, ये ड्राई हो जाती है, मतलब हल्का सूख जाती है, और इससे ना बहुत ज़्यादा क्रंची बड़े बनते हैं। अगर आप सूखे बड़े भी बनाते हैं ना तो बहुत टेस्टी बनते हैं। जो मसाले वाले बड़े बनाए जाते हैं ना, प्याज और ये हरी प्याज वगैरह और हरी मिर्च धनिया ये सब ऐड करके, तो वो भी बड़े बहुत टेस्टी बनते हैं। चलिए यहाँ तेल गर्म हो गया है, थोड़ा सा बैटर डाल के चेक कर लेते हैं। अब इस तरीके से पकौड़ी जैसे इसके ये बड़े बना लेना है। ये बड़े ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं और बहुत बढ़िया फूल जाते हैं। तो इसको धीमी धीमी आंच में पकाएंगे और एक बार में जितना तेल में ये बड़े आ जाएंगे इस तरीके से डाल के इनको फ्राई कर लेना उलट पलट के। एक बार जब हल्का सा नीचे से पक जाए ना तो पलट के इसको मतलब अच्छे से इस तरीके से घुमाते हुए पका लेना है। जब ये पक जाते हैं ना, बिल्कुल लाइट हो जाते हैं, तो इस तरीके से तेल में तैरने लगते हैं। ये देखिए, तो अच्छा सा कलर आ जाए इस तरीके से गोल्डन ब्राउन कलर का। तो अब इसको निकाल के रख लेते हैं, पूरे बड़े बना के रेडी कर लेते हैं। इसी तरीके से आप दही बड़े भी बना सकते हैं, दही के साथ सर्व कर सकते हैं या रसम के साथ। लेकिन रसम के साथ जब इसको सर्व करते हैं ना तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अगर आपने अभी तक नहीं बनाया है तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आप लोगों का ये फेवरेट हो जाएगा। हर फेस्टिवल में बनेगा, हर मतलब बनाना भी बहुत ईजी है। टेस्ट ऐसा है ना कि कोई मना नहीं कर सकता कि हमें पसंद नहीं आ रहा है। तो चलिए अब इसकी प्लेटिंग करते हैं, मतलब इसको सर्व करते हैं। गर्मा गर्म ये कुरकुरे कुरकुरे बड़े को ना रसम के साथ, गर्मा गर्म रसम के साथ सर्व करेंगे। तो जो इसका टेस्ट है ना वाकई में एकदम अलग लेवल का है, मज़ा आ जाती है खा के, मुंह का टेस्ट चेंज हो जाता है। इतना मतलब स्पाइसी सा और हल्का सा मीठा बनाता है, बहुत ही चटपटा होता है। और गर्मा गर्म सूप की तरह पिएं या चावल के साथ सर्व करें तो बहुत टेस्टी लगता है। आप भी ट्राई करिए और हम मिलते हैं नए वीडियो के साथ। I hope आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक करें और लोगों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching friends video.